तो ये है दो हजार चोबिस माडल यमहा MT-15 जो की एकदम नया कलर नया मोडल है और इस गाड़ी में पांच नए बदलाव आए हैं अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें पांच नए चीजें क्या आई हैं और बहुत ही इंपोर्टेंट चीजे हैं और बहुत जरूर चीजे है तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिए साथ में बेल आइकान भी प्रेस कीजे सबसे पहले ये जो आप देख रहे हैं सामने का लुक ये पूरा बलेक पर आपको मिलेगा और भी मैट फिनीसिंग पर यहाँ पर आपको डी आरल मिल जाएगा सामने आपको मिलता है LED वाले इंडिगेटर इस बाइक में चारो इंडिगेटर वो मिलते है LED सेप में ये देखिया और उसके बाद ये पूरा बलेक फिनीसिंग रहेगा यहाँ पर LED प्रोजेक्टर हलेब रहेगा यहाँ पर आपका मिलता है नंबर पर लगने की जगा आप बात आती है कि भाई ये छोटी से light क्या काम की है तो दोस्तों यही गारी आपको यही light जो है गारी आरोन 5 में मिलता है और जो आरोन 5 गारी में ये मिलता है वो मेरे में ही है आरोन 5 में लिया हूँ तो उसमें light एक नंबर कर रहता भाई light की कोई प्रावलम नहीं होती है यूशिडी फॉर्क के सस्पेंसन मिलता है गोल्डन कलर के फरंट पे अगर आप देखेंगे तो 282 mm का फरंट पे आपको डिस्परेक मिल जाएगा डूवल चेनल यूशिडी फॉर्क रहेगा आपका और सामने देखेंगे आप अगर फ्यूल टेंगे तो यह आपको गिरिल मिलती है यह देखेंगे यहाँ पर आपका MT 15 लिखा मिल जाएगा और MT 125 भी आने वाली है बहुत जल्द मिलेगी वीडियो तो स्क्राइब कर लो चैनल यहाँ पर आ लेकुड कॉल एंजिनिस रा से बिदिया गए इतना इस मौग सा ठीक है तो निकुड कुल एंजिन रहे गा यहां पर यह लेकुड कुल का पूरा सेटप दिया गया है यहां पर आपको एंजिन गार्ड मिल जाएगा पिनफल यह आपका फाइबर पर रहेगा प्लासिक पर और एंजिन जो इसके अंदर मिलता है वो 155 CC liquid cool engine दिया गया है single cylinder 4 stock और इसमें 4 wall मिलते हैं और ये आपको mileage देती है 40 का और only self starter रहेगा ये आप देखते हैं यमाहा की बेजिंग oil यहां से जाएगा oil filter है engine आपको बहुत ही गजब का मिलता भाई लेकिन इसमें आपको quick shifter नहीं मिलेगा और इसका जो frame है वो delta frame मिल जाता है चेसी यह है इसका brake lever photos आप देखते हैं बढ़िया number one और यह रहा इसका exhaust silencer यहाँ पर यह पूरा fiber है यह आपका silver finishing पर रहेगा dual tone finishing के साथ यहाँ पर आपका texture भी दिया गया है यहाँ पर pair रखेंगे तो यह आपका पूरा guard जैसा बनाए गया है यह नमबर one है यहाँ पर यह आपका brake fluid है और यहाँ पर आपका मिल जाता है footrest और इस पर आपका silver पूर रहने वाला है उसी के नीचे आपको मिलता है यमाहा का नया बेजिंग नया sticker नया graphics यह देखें जबर दास्त और यह रहा इसका fuel tank आपको matte black के साथ इस color में dual tone रहेगा यहाँ पर logo E20 का यह आपका fuel tank का कैफ है यह रहा इसका agination पूरा fully digital meter इस गारी में मिलता है वो भी gear indicator के स neutral है TCS attraction control यह handle bar आपको पूरा bend pipe पर रहता है यहाँ पर आपको मिल जाती है engine के switch है यह आपका selfish starter दिया गया है handle bar इस तरह से मिल जाता है high low being passing turn signal horn का setup यहाँ पर आपको मिल जाता है यह रहा इसका agination पूरा इस तरह से setup आप देख सकते हैं और fuel tank के specific बात के तो 13 liter है पूरा इस इस तरह से रहेगा indicator आपको LED वाले मिल जाते हैं यहाँ पर आपका reflector है यहाँ पर भी reflector नंबर पेट यहाँ लगेगा पीछे का मड़ फिलेफ जो मड़गार है यह सबसे अच्छा दिया गहा है दिखिया पूरा यह बढ़िया बिले कलर कर रहता है मोनो सोक सस्पेंसन आपका यहाँ पर दिया गए है यह आपका अंडर कबर है सुइंग आपकी बात करें तो आपको मिलती है अलमूनियम पर 220 mm का फरंट रियर में भी डिस ब्रेक दिया गया है आगए आपको 280 mm है MRF का टायर है और साइज यह 1477 का यह आपका रहेगा एक जो सालेंसर रियर का जो है अंदर का लुक इस तरह से आएगा पूरा सटप दे सकते हैं नमबर पेट के लाइट है और अब आपको मिल जाता है इस तरह से पूरा सिन यह देखे पूरा लुक अभी इसके हम बात कर लेते हैं प्राइस की तो आउन रोड कीमत इस गाड़ी की है दो लाग साथ हजार रुपए गाड़ी आपको मिलेगी यहाँ पर पावर बाइक्स यह महा वीडियो पसंद चैनल को सबस्क्राइब वीडियो को लाइक से जरू करें